Hi everyone, welcome to my channel Stock Market Unlimited and a very happy Diwali to everyone. I wish ये दिवाली आपके लिए बहुत प्रॉस्पेरिटी और हैप्पीनेस लेके आए। अभी अगर हम सबसे पहले देखिए Retailers का डेटा देख लेते हैं, तो Retailers के डेटा में हमें क्या दिख रहा है कि इनकी ना पुट शॉर्ट की पोजीशंस थोड़ी सी बढ़ी है मार्केट के अंदर, प्लस उसके साथ में कॉल शॉर्ट इनके ऑलमोस्ट उतना ही है। तो ये पुट शॉर्ट बढ़ा के गए हैं, तो ये एक्सपेक्ट क्या करके चल रहे हैं कि मार्केट के पास एक सपोर्ट है, मार्केट वहाँ से ऊपर की साइड ही रहेगा, ठीक है। अभी अगर हम DIIs का डेटा देख लेते हैं तो इक्विटी में इन्होंने 3514 करोड़ की बाइंग करी है, प्लस फ्यूचर्स के अंदर आज इन्होंने अपने 10,079 कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट साइड के क्लोज किए हैं और लॉन्ग साइड के सिर्फ 464 कॉन्ट्रैक्ट क्लोज किए हैं। इसके बाद अगर हम FIIs का डेटा देख के चलते हैं तो इक्विटी में आज इन्होंने 5813 करोड़ के आसपास की सेलिंग करी है। प्लस आपको इनका डेटा देख के लग रहा होगा कि काफ़ी बियरिश हुआ है, राइट। यहाँ पे भी दिख रहा है कि फ्यूचर्स में भी इन्होंने अपनी बियरिश पोजीशंस बनाई हैं और ऑप्शंस के अंदर भी इन्होंने अपनी बियरिश पोजीशंस बढ़ाई हैं। अब फ्यूचर्स में देखिए हुआ क्या है, आज Nifty की मंथली एक्सपायरी थी, तो जो Nifty के मंथली कॉन्ट्रैक्ट से फ्यूचर्स के वो क्लोज हुए हैं, तो उसमें इन्होंने लॉन्ग साइड के कॉन्ट्रैक्ट जो हैं वो ज़्यादा क्लोज किए हैं। 90,000 कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग साइड के क्लोज किए हैं, शॉर्ट साइड के 58,900 कॉन्ट्रैक्ट क्लोज हुए हैं। ऑप्शंस के अंदर देखिए इन लोगों ने नेट बेसिस पे तो पुट लॉन्ग और कॉल लॉन्ग दोनों पोजीशंस को क्लोज किया है अपनी, बट कॉल लॉन्ग की पोजीशंस ज़्यादा क्लोज करी हैं, तो इसीलिए आपको ये डेटा स्लाइटली बियरिश होता हुआ दिख रहा है। तो ओवरऑल मतलब बुलिश पोजीशंस को ही क्लोज करके हुए जा रहे हैं ये लोग, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ये थोड़ी बियरिशनेस एक्सपेक्ट कर रहे हैं अभी मार्केट में। इसके बाद में अगर हम Proprietary Desk का डेटा देख के चलते हैं तो इन लोगों ने अपनी पुट शॉर्ट की पोजीशंस को क्लोज किया है, प्लस अपनी कॉल शॉर्ट की पोजीशंस को भी क्लोज किया है। तो ये एक तरीके से क्या है, लॉन्ग स्ट्रैडल में जा रहे हैं। इनकी एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट एक अपसाइड या डाउन साइड का मूव दिखा सकता है, बट इन्होंने अपनी पुट शॉर्ट की पोजीशंस काफ़ी क्लोज की है, तो चांसेस हो सकते हैं कि ये थोड़ा बायस बियरिश साइड का लेके जा रहे हों। अभी देखिए अगर हम चार्ट्स पे देख लेते हैं जो हमने कल डिस्कस किया था, आप देखिए मैंने आपको बोला था ये लेवल ब्रेक होगा, उसके बाद में रिट्रेसमेंट आएगी, हम शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। टारगेट हमारे इस वाले जोन तक के थे, राइट, कि ये वाला जोन है हमारा, यहाँ पे मार्केट सपोर्ट ले सकता है। आप एग्जैक्टली देखो इसी जोन के आसपास आके मार्केट ने कंसोलिडेशन करने की कोशिश करी है, ठीक है। तो ये प्राइस एक्शन वगैरह की ना एनालिसिस होती हैं, लेवल्स ड्रॉ करने की टेक्निक्स होती हैं, तो ये आप भी सीख जाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए भी। और इसीलिए कल तक के लिए डिस्काउंट चल रहा है मेरे कोर्सेज़ के ऊपर, अगर कोई इंटरेस्टेड हो तो मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाके विजिट करके देख सकता है वो। तो इसके अंदर जो मूव बनी थी वो हमने ऑलमोस्ट एक तरीके से देखा जाए तो पूरी कैप्चर करी होगी रिट्रेसमेंट के बाद में, क्योंकि मैंने आपको बताया था इस लेवल के नीचे तो हमें शॉर्टिंग ही देखनी है और हमारे जोन थे टारगेट्स इस वाले लेवल तक के। सिमिलरली आप अगर Bank Nifty भी देखना चाहें तो Bank Nifty के अंदर भी देखिए मैंने आपको ये वाला जोन मार्क करके दिया था।
ठीक है। अब रिफाइन करके मैंने आपको ये वाला भी दिया था कि जिनको अपना छोटा एसएल रखना हो, तो अब उस रिफाइन करने में यही हो जाता है कि कभी-कभी जाता नहीं है मार्केट वहाँ तक। बट आप देखिए एग्जैक्टली इसी वाले जोन को जो मैंने मार्क किया था, यहीं से मार्केट के अंदर बियरिशनेस स्टार्ट हुई और टारगेट मैंने आपको इस वाले जोन के दिए थे, यहीं पे आके मार्केट ने आरएसआई डाइवर्जेंस भी बनाई है और डबल बॉटम टाइप का भी बनाया है, ठीक है। तो ये टेक्निक्स होती हैं, ये अगर आप भी सीख जाएंगे प्राइस एक्शन की तो बहुत आसान हो जाएगा मार्केट आप लोगों के लिए, ठीक है। तो अगर कोई इंटरेस्टेड हो तो जाके चेक कर सकता है मेरा चैनल, उसके ऊपर आपको मैं कमेंट सेक्शन के अंदर ही डाल दूंगा। कल तक के लिए ही डिस्काउंट है सिर्फ, उसके बाद में कोई डिस्काउंट वगैरह नहीं रहेगा। तो अगर देखना हो, किसी को ऑफर अवेल करने हो तो वो जाके विजिट कर सकते हैं। बाकी लेवल्स वगैरह का वीडियो और मुहूर्त ट्रेडिंग का वीडियो मैं कल पॉसिबली डालने की कोशिश करूँगा आप लोगों के लिए। So thank you for watching my video guys and a happy Diwali to everyone.